राजदानी भोपाल में दिवाली पर अपने दोस्तों के साथ बैठ कर आतिस बाजी देख रहे एक युवग के पास में रस्सीबम चल गया रस्सीबम की आवाज इत्थी की युवग के कान का परदा फट गया रस्सीबम फटते ही युवग के कान में जलन होने लगी भोपार के इस्वर नगर में रहने वाला एक युवक अपने दोस्तों के साथ पठा के चला रहा था इसी दौरान उसके एक दोस्त ने सुतली बं उसके नस्दीक रख कर चला दिया बंकी आवाज के बाद युवक के कान में संसराहट होने लगी सामा ने घटना मान कर युवक ने अपने कान में सरसो का तेर डाल लिया इससे तकलीफ और ज्यादा बढ़ गई इसके बाद दौरान एक्सपर्ट डौक्टर एसपी दुवे के पास पहुचा डौक्टर दुवे ने बताया कि ये मरीज मेरे पास आया और बोला कि मेरे पास में रसी बंक फट गया उसके बाद से कानों में संसनाहट हो रही है मैंने रात में सरसो का तेर डाला तो बहुत दर्ध हो रहा था जब हॉस्पिटल में हमने एंडोस्कोप डाल कर देखा तो कान का परदा फट गया था ये एंटी में से इस डौक्टर एसपी दुवे ने बताया कि जस्न बनाएं लेकिन कोशिस करें कि तेज ध्वन के पटाके ना फोडे तेज आवाज वाले पटाके चलाते समय उसके पास ना रही क्योंकि पटाको और तेज आवाज से कान का परदा फट जाता है किसी को तेज चाटा मार देते हैं तो कान का परदा फट जाता है जब भी किसी प्रकार का तीस धमाका होता है या हवा में परिवर्थन आता है तो परदे के पढ़ने की संभाब ना रहती है डॉक्टर दुमे का कहना है कि इस समस्या में ये सबसे अच्छी बात है कि जो ट्रॉमेटिक परफॉर्मेंस बहुत अच्छे से हीर हो जाते हैं एक महीने में आम तोर पर ये परदे हीर हो जाते हैं एक महीने तक ये ध्यान रखना पड़ता है कि कान के अंदर पानी ना जाए यदि कान के अंदर पानी चला गया तब फिर इसका टेंपेनो प्लास्टी नाम का ओपरेशन होता है एक हपते तक इसकी देख बाल कर ले और मरीज को दुखाम ना हो पाए तो लगभग एक महीने में मरीज के कान का फटा परदा ठीक हो जाता है इस मरीज की एक महीने बाद सुनने की जाच करेंगे पटाके चलाते समय साब्धानी बर्दनी चाहिए क्योंकि कान बहुत समेरी अंग है उसकी रक्षा की जानी चाहिए जिवाली के जस्न में आतिस्वाजी करते समय लोग आसाब्धानी के चलते घायल हो रहे है मतप्रदेश में 108 एंबूलेंस का संचालन करने वाली जैंबी कम्पिनी के कॉल सिंटर पर सोंबार दोपहर 12 बजे से मंगल बार दोपहर तक करीब 37 ऐसी बर्ण कम्प्लेंड दर्ज हुई है जिनमें लोग आतिस बाजी की चलते घायल हुए है पिशले 24 घंटे में 746 लोगों ने 108 एंबूलेंस को कॉल सिंटर पर फोन कर एंबूलेंस के लिए हल्प मागी है इनमें 490 लोग रोड एक्सिडेंट्स में घायल हुए है अचानक बम फढ़ गया उसके बाद से कान के अंदर बड़ी संसनाथ हो रही है मैंने सरसुकर तेल रात में डाला था तो बहुत दर्द हुआ था और मैंने एंडोस्कोप डाला तो देखा तो उसके कान का परदा फढ़ गया था अभी भी तेज किसी भी तरीके का धमाका या हावा में परिवरतना आता है तो परदे के फटने के संभाना रहती है और जो ट्रॉमेटिक परफॉरेशन रहते हैं ये बहुत अच्छे रहते हैं हील होने के लिए ये परदे आम तोर पर एक महीने में पूरी तरीके से हील हो जाते हैं एक महीने के बाद तक ये सावधानी बरतनी पड़ती की कान के अंदर पानी नी जाए अगर माली जे पानी गया आपने के डुकी लगा ली तो फिर ये जो परफॉरेशन है ये भर नहीं पाता है ये परमोनिंट परफॉरेशन में तबदील हो जाता है तब इसका टिंपेनो प्लास्टी नाम का आपरेशन होता है